Hello students, this is Surbhi Tiwari. Welcome to the India's number one educational channel Magnet Brains. Well, हम पढ़ रहे हैं चैप्टर नंबर 14 जिसका नाम है electric current and its effect. Well, last class में मैंने आपको बताए थे कि Electric Current के क्या-क्या इफेक्ट हो सकते हैं, ठीक है, जिसमें हमने देखा था मैग्नेटिक इफेक्ट के बारे में, हमने देखा लाइटनिंग इफेक्ट के बारे में, लाइटनिंग इफेक्ट के अलावा हमने हीटिंग इफेक्ट समझा था। ओके, सो इन सभी इफेक्ट को पढ़ने के बाद अब जब हम आए मैग्नेटिक इफेक्ट में, तो वहाँ से बात निकल कर आती है कि जो मैग्नेटिक इफेक्ट है वो कैसे होता था कि आपने आयरन की कील पर या नेल पर जब, अ, कॉपर के वायर को लपेटा तो जैसे ही उसमें करंट फ्लो करने लगा वो मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगा, ठीक है। तो इसी चीज़ को थोड़ा और टेक्निकल लैंग्वेज में समझते हैं। तो आती है एक टर्म solenoid, ठीक है। A solenoid is a cylindrical coil of wire, ठीक है। ये क्या होती है एक्चुअल में, एक सिलेंड्रिकल कॉइल होती है जिसमें कुछ इस तरह के वायर्स होते हैं, ठीक है। Is a cylindrical coil of a wire. When a current flows through it, the solenoid behaves like a bar magnet with opposite poles at the end. Well, ये आप डायग्राम देख पा रहे हैं कि इस तरीके का जो solenoid होता है उसमें क्या होती है, सिलेंड्रिकल कॉइल्स होती है, इस तरह से वायर्स लपेटे हुए रहते हैं, ठीक है। ये जो कॉइल है उसमें वो एक तरीके से मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगती है जब भी उसमें करंट पास होता है, ठीक है। अब क्योंकि ये मैग्नेटिक फील्ड को जनरेट कर देती है तो हम मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ को किस तरह से बढ़ा सकते हैं। The strength of solenoid can be increased by, ठीक है, increasing the number of turns in the solenoid. Solenoid क्या होता है, एक सिलेंड्रिकल इस तरीके की कॉइल होती है जिसके ऊपर हम क्या करते हैं, ऐसे ये इस तरह से वायर्स को, मतलब अगर ये, आ, हमारे पास बार है आयरन का तो इसके ऊपर अगर मैं इस तरह से वायर्स को लपेट दूं तो इस तरह से बनने वाला एक सिलेंड्रिकल कॉइल के ऊपर वायर लगे हुए हैं तो हम उसे solenoid कहते हैं, ठीक है। अगर मुझे इसकी स्ट्रेंथ को बढ़ाना है, स्ट्रेंथ को बढ़ाने का मतलब क्या होता है, अगर मुझे मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ को इंक्रीज करना है तो मैं क्या कर दूं, ये जो इस तरह से घुमाव है जिसको हम कहते हैं नंबर ऑफ टर्न्स, क्या कहते हैं, नंबर ऑफ टर्न्स। अगर turn, okay, T U R N turn, अगर हम इन नंबर ऑफ टर्न्स को बढ़ा देना तो क्या होगा कि जो solenoid है वो ज़्यादा, आ, क्या हो जाएगा, उसकी मैग्नेटिक इफेक्ट ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब ये कैसे बढ़ता है एक्चुअल में, ये आई इंटू एन के कॉन्सेप्ट से, ठीक है। एन होता है जहाँ पर नंबर ऑफ टर्न और आई होता है करंट, ठीक है। तो जितने ज़्यादा नंबर ऑफ करंट होंगे उतनी ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड बढ़ती है। अब ये क्यों बढ़ती है, ये थोड़ा सा वास्ट कॉन्सेप्ट है जो कि आप थोड़ा आगे वाली क्लास में पढ़ेंगे। तो बस अभी आपके लिए इतना काफ़ी है कि आप ये समझें कि जब भी नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ते हैं, ठीक है, जितने ज़्यादा नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं उतनी अच्छी मैग्नेटिक फील्ड होती है। Increasing the current in the solenoid, current जो भी अपन solenoid में दे रहे हैं उससे जाने वाले करंट के वैल्यू को अगर हम बढ़ा दें तो winding the solenoid around a magnetic material, और अच्छा क्या होगा कि हम किसी मैग्नेटिक मटेरियल के अप्रॉक्स ही जो solenoid है उसको लगा दें, ठीक है। जो solenoid है उसको कहाँ वाइंड कर दें, किसी मैग्नेटिक मटेरियल के पास, तो भी उसकी जो स्ट्रेंथ है वो इंक्रीज हम कर सकते हैं। ओके, सो जैसा कि मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि हमने एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करके देखा था कि हमने यहाँ पर मैग्नेटिक निडल लगा, लगा के रखी हुई है, कंपास लगा के रखा हुआ है। अगर डायरेक्शन ऑफ करंट यहाँ से जा रहा है तो आप देख रहे हो कंपास की निडल के डायरेक्शन अलग है। अगर डायरेक्शन ऑफ करंट डिफरेंट है, मतलब हमने अगर बैटरी के कनेक्शंस को चेंज कर दिया तो आप देख पा रहे हो कि ये जो कंपास है दोनों ही केसेस में इसकी जो निडल है वो आपको डिफरेंट साइड में दिख रही है। इसका मतलब solenoid भी उसी कॉन्सेप्ट पर चलता है कि अगर आप आयरन के ऊपर कॉपर को लगा दोगे तो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो जाएगी, ठीक है। सो इस, इस solenoid के बाद जो नेक्स्ट हमारा कॉन्सेप्ट आता है वो आता है electromagnet का, ठीक है। सो जैसा आप नाम पढ़ पा रहे हो electromagnet, ओके, तो इसका मतलब एक ऐसी मैग्नेट जो कि इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिसिटी या Electric Current की हेल्प से बनी हो उसको हम electromagnet कहते हैं। तो अगर अपन इसकी डेफिनेशन पर चलें तो क्या होती है, electromagnet is a coil of insulated wire bound around a piece of magnetic substance such as soft iron which act as a magnet only as long as the current flowing in the wire. हम क्या करते हैं, मैग्नेट के सब्सटेंस को लेते हैं, डायरेक्ट मैग्नेट नहीं ले लेते कि आपने प्योर मैग्नेट ले लिया, ठीक है। हम क्या लेते हैं, मैग्नेटिक सब्सटेंस जैसे सॉफ्ट आयरन, ठीक है, ये लेते हैं। तो electromagnet एक्चुअल में क्या होता है कि जब भी हम किसी सॉफ्ट आयरन पर, ठीक है, क्या करते हैं, इंसुलेटेड कॉपर वायर को, इंसुलेटेड मतलब क्या होता है कि कॉपर का वायर डायरेक्टली नहीं लगाया जाता है, उसके ऊपर कुछ इंसुलेशन किया जाता है, ठीक है। तो ये इंसुलेटेड कॉपर वायर जब हम सॉफ्ट आयरन कोर पर लगा देते हैं, सॉफ्ट आयरन के मटेरियल पर लगा देते हैं, तो ये मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगता है। लेकिन कब करेगा, सिर्फ और सिर्फ तब बिहेव करेगा जब उसमें से करंट फ्लो करेगा। आप ये सोचें कि हमने एक बार बनाया तो ये परमानेंट मैग्नेट बन गया, तो ऐसा नहीं होता। जब जब इसमें से करंट फ्लो करेगा तब तक वो मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा। The magnetic material around which the coil is bound is called the core, ठीक है। वो मैग्नेटिक मटेरियल या जो भी मटेरियल आप ले रहे हो जिस पर आप कॉइल को बाउंड कर रहे हो उसे मैग्नेट बनाने के लिए, हम उसे क्या कहते हैं, हम उसे कहते हैं core. The core increases the magnetic effect of solenoid several times as we saw in the previous activity. Well, जैसा मैंने आपको बताया था कि अगर हमें किसी भी solenoid की, ठीक है, क्या करना है, स्ट्रेंथ को बढ़ाना है या electromagnet की स्ट्रेंथ को बढ़ाना है, तो हम एक आयरन का पीस ले लें या फिर मैग्नेटिक मटेरियल का पीस ले लें। तो मैग्नेटिक मटेरियल क्या है आपका, सॉफ्ट आयरन। तो हमने क्या किया, सॉफ्ट आयरन को लिया और उस पर हमने वायर को बाउंड कर दिया, ठीक है ना। तो इस तरह से क्या होगा कि जो मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस होगा ना वो बाकी की एक्टिविटीज से थोड़ा ज़्यादा होगा। तो ये होता है electromagnet का कॉन्सेप्ट। अब आप ये सोचेंगे कि electromagnet हम क्यों पढ़ रहे हैं। वेल, ये जो electromagnet है वो हमारी बहुत सारी जगह पर यूज़ होती है। सबसे ज़्यादा जो आप इसका वास्ट यूज़ देखोगे या सबसे हाई लेवल यूज देखोगे वो होता है आपके ट्रांसफार्मर में। अगर आपने कभी ट्रांसफार्मर देखा होगा ना बाहर, तो आप ये पाओगे कि ट्रांसफार्मर जो है, ठीक है, जब आप उसके अंदर देखेंगे स्ट्रक्चर को आप समझोगे ना कभी हायर स्टडीज़ के लिए, कभी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग को अगर आप चूज़ करते हैं तो, या आप इंजीनियरिंग में जाते हो तो आपको समझ में आएगा कि एक कोर होती है, ठीक है, सॉफ्ट आयरन की कोर होती है जिसके दोनों तरफ अपन इस तरीके की वाइंडिंग कर देते हैं, ठीक है। तो ये जो ट्रांसफार्मर है वो उसकी कोर जो है मैग्नेटिक इफेक्ट देना शुरू कर देती है, मतलब कि ये एक तरीके से electromagnet बन गया, ठीक, और इसी मैग्नेटिक इफेक्ट की वजह से जो ट्रांसफार्मर है वो काम करता है, ठीक। अब ये तो आप, हमने आपको एक एग्जाम्पल बता दिया, और एग्जाम्पल देखते हैं कि electromagnet के और क्या-क्या यूजेस होते हैं। Well, electromagnets are used in a number of electrical appliances such as electrical bells and electrical buzzers. ठीक है, सो आपको हम एक एग्जाम्पल, जैसे ट्रांसफार्मर तो थोड़ा सा हाई लेवल हो गया हमारे लिए, हम क्या करते हैं थोड़ा छोटा कॉन्सेप्ट पहले समझते हैं, बाकी हम समझ जाएंगे, ठीक है ना। तो हम पहले इलेक्ट्रिकल बेल को समझेंगे, आगे देखते हैं क्या है, लेकिन पहले हम ये देख लेते हैं कि और एप्लीकेशंस क्या क्या है। सो इलेक्ट्रोमैग्नेट्स जो है या इलेक्ट्रिक मोटर्स में यूज़ होती है, मैं आपको शुरुआत से ही बता रही हूँ, क्योंकि करंट का इफेक्ट, मैग्नेटिक इफेक्ट जो है वो मोटर में बहुत अच्छा किया जाता है। तो आप फैन का एग्जांपल आपको मैंने बताया ही था। तो they are used in electrical motors which find wide applications in fan, washing machine, air conditioner, refrigerator etcetera. Very strong electromagnets, ठीक है, बड़ी जो इलेक्ट्रोमैग्नेट्स होती हैं, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोमैग्नेट्स जो होती हैं, are used in factories and cranes for lifting heavy iron pieces. ठीक है, बहुत वास्ट एप्लीकेशन है वैसे स्ट्रॉन्ग electromagnet का भी, लेकिन जो आप समझ सकते हो वो ये है कि ये फैक्ट्री में और जो क्रेन होती है ना जिससे अपन सामान को उठाते हैं, आयरन, हैवी आयरन मटेरियल को अगर उठाते हैं तो वहाँ पर हम किसका यूज़ करते हैं, वहाँ पे हम जो यूज़ करते हैं वो है electromagnet का। चलिए, सो ये तो हमने जाना कि electromagnet क्या होता है। मेरे ख्याल से आप सभी को याद होगा कि जब भी हम किसी सॉफ्ट आयरन के पीस पर कॉपर के वायर को, इंसुलेटेड कॉपर वायर को लपेट देते हैं, ठीक है, या solenoid बना देते हैं, तो इस तरह से बनने वाला जो मटेरियल है वो जब जब उसमें से करंट जाएगा तो किसकी तरह से काम करेगा, तब तक वो काम करेगा electromagnet की तरह। ठीक, तो ये तो हमने electromagnet का कॉन्सेप्ट समझा। अभी electromagnet का यूज हम देखते हैं एक एग्जाम्पल की तरह। जैसे हमको बताया बहुत सारे वास्ट एप्लीकेशंस हैं, एक एप्लीकेशन को हम समझते हैं। चलिए, तो आप क्या करें, आप लोग सबसे पहले तो इस डायग्राम को ध्यान में देखें, ठीक है। इस डायग्राम को जब आप ध्यान से देखोगे तो आप देखोगे कि इसमें एक electromagnet है, ठीक है, एक सॉफ्ट आयरन का पीस लगा हुआ है, एक स्प्रिंग लगा हुआ है, और यहाँ पे ये जो है ये है आपका स्क्रू, ठीक है, जो कि इस आ, ये जो आपका स्प्रिंग है ना, इसको टाइट या वो करने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है, टाइट या लूज करने के लिए, ठीक है। सो इस यहाँ पर हमने समझ लिया कि भाई इस तरह से हम इसको आ, सेट कर दिया हमने, यहाँ पे एक बैटरी लगा दी, ये स्विच लगा दिया। चलिए, तो इसकी वर्किंग समझते हैं। सो, When the switch is pressed on, जैसे ही हम क्या करते हैं, जैसे ही हम स्विच को ऑन करते हैं, current flows in the electromagnet. जैसे ही हमने स्विच को ऑन किया, ये जो करंट है यहाँ से निकल के इन इलेक्ट्रोमैग्नेट्स में आ गया। Electromagnet जिसमें एक आयरन का पीस है और ऊपर क्या है, ऊपर इस तरह के कॉपर वायर लगे हुए हैं। इसका मतलब जैसे ही यहाँ से स्विच से बैटरी से निकल के करंट आएगा और इन स्विच इस electromagnet में जाएगा तो ये किसकी तरह बिहेव करने लगेगी, ये बिहेव करने लगेगी एक electromagnet की तरह, मतलब एक मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर जनरेट हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पे कैसी फील्ड जनरेट हो जाएगी, यहाँ आसपास इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो जाएगी। अब आपको पता है कि जो मैग्नेट है वो क्या करता है, वो आयरन पीसेस को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। तो यहाँ पे हमने क्या लगा के रखा है, यहाँ पे आपको ये जो लंबा सा एक स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये है आपका सॉफ्ट आयरन का पीस या सॉफ्ट आयरन आर्मेचर। तो जैसे ही मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है ना, तो ये जो सॉफ्ट आयरन का पीस है ये इसकी तरफ अट्रैक्ट होता है, मतलब क्योंकि इसका जो एक हिस्सा है ये भी इससे कनेक्टेड है। ठीक है, तो जैसे ही इसमें करंट जाता है, मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है, तो इस इफेक्ट के कारण ये इसकी तरफ क्या होगा, अट्रैक्ट होगा। इसका मतलब ये थोड़ा सा ऐसे झुक जाएगा। जैसे ही झुकेगा तो इस ये जो सॉफ्ट आयरन आर्मेचर है इसके नीचे लगा हुआ है ये हैमर। क्या लगा हुआ है, ये हैमर। तो ये हैमर जाकर के आपके गोंग में जो कि आवाज़ करेगा उसमें पड़ेगा और आपको बेल सुनाई देगी। ठीक है, ऐसा कब कब होगा, जब जब हम स्विच को ऑन करेंगे, जब जब आप स्विच को प्रेस करोगे तब तब Electric Current जाएगा, Electric Current जाएगा तो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगी, मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगी तो ये जो सॉफ्ट आयरन का पीस है वो उसकी तरफ अट्रैक्ट होगा। इसके अट्रैक्ट होने से हैमर जो है वो गोंग पे पड़ेगा। जैसे जैसे गोंग पर ये जाएगा आपको एक साउंड सुनाई देता है। तो ये कंटिन्यू चलता रहता है जब तक कि हम स्विच को ऑन करते जाएंगे। तो I think आपको electromagnet की ये एप्लीकेशन समझ में आ गई होगी। ओके, सो ये तो हमने पूरे चैप्टर के बारे में समझ लिया, Electric Current के इफेक्ट के बारे में समझा, इलेक्ट्रिक बेल क्या होती है, फ्यूजेस क्या होते हैं और solenoid क्या होता है। ठीक है, तो आगे हम बढ़े उससे पहले क्यों ना एक फटाफट से रिकैप ले लिया जाए। So an electric circuit is a continuous conducting path for electric current. जैसा हमने पढ़ा था कि जो इलेक्ट्रिक सर्किट होता है वो क्या होता है, वो होता है continuous conducting path of for electric current. Electric current के लिए जो पाथ का काम करता है वो होता है electric circuit. A circuit diagram shows an electric circuit with the help of symbols. ठीक है, यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक सर्किट है अगर आपको उसको समझना है तो वो किस तरह से आपको समझ में आएगा, वो कुछ इस तरीके का डायग्राम रहेगा जिसमें कुछ एलिमेंट्स लगे होते हैं। जैसा आप यहाँ पे सर्किट में देख पा रहे हो, इसमें स्विच है, ये ये बल्ब को रिप्रेजेंट कर रहा है और ये जो पॉइंट है, ये जो आपका सिंबल है, ये किसको रिप्रेजेंट करता है, ये रिप्रेजेंट करता है हमारी बैटरी को या सेल को।
Electric current flows from high to low potential. जैसा हमने पोटेंशियल डिफरेंस के केस में समझा था कि जो Electric Current है वो हमेशा कहाँ से स्टार्ट होता है, वो शुरू होता है हाई पोटेंशियल से और जाता है लो पोटेंशियल पर, जो कि जिसका मतलब पॉजिटिव से शुरू होकर के नेगेटिव पर जाता है। When an electric current flows through a conductor, heat is produces. जब भी कोई Electric Current कंडक्टर से होकर के पास होता है तो हीट प्रोड्यूस होती है। अगर हम करंट की मात्रा को बहुत ज़्यादा बढ़ा देंगे, करंट के अमाउंट को इंक्रीज करते जाएंगे, तो क्या होता है, हीटिंग भी बढ़ती जाएगी। ये हीटिंग किसकी वजह से होती है? ये होती है कंडक्टर के रेजिस्टेंस की वजह से। ये बात आपको याद रखनी है। Electrical appliances such as room heaters, electric bulb और electric iron utilize the heating effect of current. Well, हर एक मटेरियल के अंदर जो रेजिस्टेंस की प्रॉपर्टी होती है उसकी वजह से क्योंकि हीट प्रोड्यूस होती है। तो यही कॉन्सेप्ट जो है हम कई अप्लायंसेस में पढ़े, जैसे कि कौन-कौन से हीटर में, बल्ब में, आयरन में और हीटिंग मतलब हीटर्स में, बल्ब में, प्रेस में, ठीक है, जो आपकी आप नॉर्मल प्रेस करते हो घर में, आयरन जो होता है आपका, ठीक है ना, उस सभी में हम क्या यूज़ करते हैं, उन सभी में हम heating effect of electric current को ही यूज़ करते हैं, राइट। चलिए, अब फ्यूज़ क्या होता है, फ्यूज़ के बारे में हम पढ़े थे। फ्यूज़ क्या था, एक सेफ्टी डिवाइस था। A fuse is a safety device made of conducting material which has a low melting point. Fuse जो है एक कंडक्टिंग डिवाइस होता है, ठीक है, जिसका मेल्टिंग पॉइंट काफ़ी कम होता है। It works on the principle of heating effect of current. जैसा मैंने आपको बताया था कि फ्यूज़ वायर अगर इलेक्ट्रिक सर्किट में लगा है और उस सर्किट का क्या हो चुका है, उस सर्किट में बहने वाले करंट का अमाउंट इंक्रीज हो गया है, तो जैसे ही करंट का अमाउंट इंक्रीज होता है तो क्या होता है, वैसे ही हीट प्रोड्यूस होती है। उस हीट के कारण जो आपका फ्यूज़ वायर है, क्योंकि उसका लो मेल्टिंग पॉइंट होता है, तो इसकी वजह से वो बर्न हो जाता है और सर्किट ब्रेक हो जाता है, और इस तरह से हम हमारे डिवाइस को या जो भी अप्लायंसेस काम कर रहे हैं उसको बचा लेते हैं, ठीक है। तो ये फ्यूज़ का काम क्या है, फ्यूज़ का काम है सेफ्टी डिवाइस। ये फ्यूज़ क्या करता है, हमारे सर्किट को डैमेज से बता, बचाता है, या फिर हमारे जो घर के होम, होम सिस्टम होता है, ठीक है, उसको क्या करता है, उसको हाई करंट से बचाता है, शॉर्ट सर्किट से बचाता है। A current flowing in a wire can produces a magnet field around the wire. Well, हमने ये भी समझा कि किस तरह से जो एक करंट है अगर किसी आयरन में या आ, अगर आप कोई वायर को लपेट दें और उस आयरन के पर जब करंट फ्लो करता है तो एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो जाती है। The strength of the magnetic field depends on the strength of the current flowing in the wire. ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ जो है वो डिपेंड करती है कि उसमें जाने वाला करंट कितना है। ठीक है, करंट ज़्यादा, मैग्नेटिक फील्ड भी ज़्यादा।
An electromagnet consist of a coil, ठीक है। Electromagnet क्या होती है, जिसमें कॉइल होती है जिस जिसके ऊपर हम इंसुलेटेड वायर को लपेट देते हैं, जिससे वो एक मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगेगी। लेकिन कब? जब उसमें से करंट फ्लो करेगा, ठीक है। It act as a magnet only as long as the current flow in the wire. जितनी देर तक करंट वायर से फ्लो करेगा उतना ही वहां पर मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो जाएगी, राइट। चलिए आगे चलते हैं और रिकैप देखते हैं कि हमने और क्या पढ़ा। Well, electromagnets are used in electrical bells and buzzers and in making electrical motors. Electromagnets जो है उसका यूज़ हम कहाँ करते हैं? मोटर्स में करते हैं, इलेक्ट्रिक बेल में करते हैं, बजर्स में करते हैं। और हमने ये भी समझा कि इलेक्ट्रिक बेल किस तरह से काम करती है। Very strong electromagnet are used in cranes for lifting heavy iron object. ये भी हम समझ चुके थे कि जो ज़्यादा हाई स्ट्रेंथ की इलेक्ट्रोमैग्नेट्स होती है उनका यूज़ हम कहाँ करते हैं? उनका यूज़ हम करते हैं लिफ्टिंग में, किसी सामान को उठाने में जो कि बहुत ज़्यादा हैवी होते हैं। तो वेल, ये तो था आपका complete recap of of chapter number 14। अब हमें जो पढ़ना है वो पढ़ना है हमें डिफरेंट एक्टिविटीज़। तो हम हमारी नेक्स्ट क्लास में इस चैप्टर से रिलेटेड एक्टिविटीज़ को देखेंगे कि हमारी ncert की बुक्स में क्या एक्टिविटी दी हुई है और वो एक्टिविटी हमें क्या बता रही है, राइट। अब आपको क्या करना है, आपको ये करना है कि आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट जो कि है magnet brain डॉट कॉम उस पर जाइए, जहां पर जैसे ही आप इस वेबसाइट पर जाएंगे, इसको आप यूआरएल पर जब आप magnet brains डॉट कॉम लिखते हैं तो आपको कुछ इस तरीके की स्क्रीन दिखेगी। यहाँ पे आपको क्लास सेलेक्ट करनी है, जैसे आप क्लास 7 के स्टूडेंट हैं, आपने क्लास जैसे ही सिलेक्ट करी तो आपको इस तरह से सभी सब्जेक्ट्स के जो भी टीचर्स हैं उनके वीडियो लेक्चर्स दिखना शुरू हो जाएंगे। मान लीजिए आपको Science देखना है, आप Science पर गए, आपने इसको क्लिक किया तो आपको ये स्क्रीन मिलेगी जहां पर नीचे आप देखेंगे कि आपको चैप्टर वाइज वीडियोस दिख रहे हैं। आपको जो भी चैप्टर पढ़ना है आप उस पर क्लिक करिए, जैसे ही क्लिक करेंगे जो भी टॉपिक चूज करेंगे तो आपको ये वीडियो दिखना शुरू हो जाएगा, राइट। आप वीडियो को जब देख लें, आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो उसको क्या करें, लाइक करें, उसे शेयर करें और सब्सक्राइब करें। शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ अगर वो आपसे छोटे हैं या बड़े हैं, क्योंकि हमारे पास किंडरगार्टन से लेकर के क्लास ट्वेल्थ तक के सभी वीडियोज़ अवेलेबल हैं। ओके, सो अब हम मिलते हैं आपको हमारी नेक्स्ट क्लास में, जिसमें हम पढ़ेंगे activities of chapter number 14। Okay, till then stay happy, stay healthy, thank you so much.